इसी प्रकार से महाराज श्री के श्रीमुख से कथा प्रसंगों का निरंतर आनंद लेने के लिए पूज्य श्री के आधिकारिक YouTube channel को जरूर SUBSCRIBE करें और BELL ICON को दबा दें।
अयोध्या जी में जब भगवान लौटे हैं श्रीलंका से विजय प्राप्त करके, तो भरत जी से मिलने के पहले प्रभु गुरुदेव भगवान को प्रणाम करते हैं। गुरुदेव ने आलिंगन दिया, स्नेह लाड़ लड़ाया। प्रभु ने भरत जी को दंडवत करते उठाकर हृदय से लगाया। प्रजा सोच रही है क्या परमात्मा हमसे भी ऐसा ही मिलेंगे। इतने में सरकार ने लीला कर दिया, अमित रूप प्रकटे ते ही का जथा जोग मिले सब ही कृपा। अमित माने इतने रूप, अर्थात जो नाली में भी बैठे थे जीव भगवान की प्रतीक्षा कर रहे थे, भगवान उनसे भी उसी रूप में जाकर मिले। पशुओं से, पक्षियों से, जीव मात्र क्या, अयोध्या जी के जो जड़ पर्वत श्रृंखला भगवान की स्मृति में, उनसे भी भगवान मिले। कैसे मिले? स्नेह से मिले। मां, देखिए पिता के मिलने का अपना ढंग है, परंतु मां के मिलने का अपना ढंग है। भाई बंधु शब्द की बहुत व्याख्या नहीं, जगत में जो भ्रातृत्व है वो मेरे प्रभु से सीखने और समझने लायक है। भगवान भाइयों का कैसा स्मरण और ख्याल करते हैं, देखभाल करते हैं, जैसे कछुआ समुद्र में रहता हुआ भी अपने अंडों को दूर से ही सेता रहता है। कमठ अंड की नहीं, भगवान भ्रातृभाव में अपने भाइयों के प्रति स्नेह रखते हैं, कोई कर सकता नहीं। स्वामी स्वामीपना मेरे राम जैसा कहीं नहीं मिलेगा आपको। पूज्यपाद गोस्वामी जी तो कहते हैं, सेवक स्वामी सखा सिय पी के। कौन बोले बाबा? हित निरुपधि सब विधि तुलसी। शिव जी राम जी को अपना स्वामी बताते हैं और राम जी शिव जी को अपना स्वामी बताते हैं। किसी ने प्रश्न किया है, ये मेल पे आया है प्रश्न, महाराज जी आपके इष्ट राम जी हैं, हमारे इष्ट शिव जी हैं, दोनों का तात्विक संबंध क्या है? भैया हो, दोनों एक दूसरे के स्वामी हैं, एक दूसरे के सेवक हैं। स्वामी ही श्रेष्ठ सेवकाई कर सकता है और सेवक ही स्वामी पने का सम्मान कर सकता है। सेवक बन करके और समर्पण पूर्वक सेवा करना सरल नहीं है, परंतु जिसमें स्वामीपना उपस्थित है वह सेवक भी बनने की योग्यता रखता है और स्वामी भी बनने की क्षमता रखता है। शिवजी भगवान श्री रघुनाथ जी क्या कहते हैं? और एक गुप्त मत सबहि कहो कर, शंकर भजन बिना नर भगति न पावे। मेरे राम जी सबको समभाव से पालन करते हैं। अब मेरे राम जी के जरा स्वामी पना दर्शन कीजिए। ये बड़ा खतरनाक प्रसंग है, आपके काम का है। हर को सब देखिए, जब भक्तराज विभीषण भगवान की शरण में आए तो आप जानते हैं कि विभीषण जी के राजकोष के द्वारा उनकी ही सेना लेकर भगवान को रावण पर चढ़ाई करना है। अयोध्या से कोष नहीं गया। कोष किसका है? सुग्रीव जी का। सेना किसकी है? सुग्रीव जी की। परंतु भक्तराज विभीषण की शरण में आने पर सुग्रीव ने स्पष्ट मना किया, भेद हमार लेन सठ आवा, राखी बांध मोहियस भावा। उसको उसी तरह बांधना चाहिए जैसे उसने श्री हनुमान जी को बांधा था। क्या लीला प्रभु की। भगवान मधुरता से कहते हैं, सखा मंत्र तुम नीक विचार। हे मित्र, आपने बहुत सुंदर मंत्र विचार किया। करना तो वैसा ही चाहिए जैसा आप कह रहे हैं। यहां भाव यही है, परंतु हमारी कुछ अपनी मजबूरी है। वो क्या है? ममपन गत भय। इस अवतार में मैंने प्रण लिया है कि मेरी शरण में जो आ गया, आए शरण तजऊ नहीं ताही कोट विप्रबद। मम पन, मेरा प्रण है जो शरण में आ गया उसकी हम रक्षा करेंगे। दर्शन करिएगा डॉक्टर साहब, श्रद्धेय रंजय प्रताप सिंह साहब। इस चर्चा के बाद से लेकर और सुबेल पर्वत तक उतरने के क्रम में सुग्रीव की राम जी से बातचीत बंद है। ठीक से पलटिएगा पंचानन, आपको दिखाई पड़ेगा। सुग्रीव ने भगवान से बातचीत नहीं किया। अब नहीं, अरे भाई जब आप हमारी बात नहीं मानेंगे तो बातचीत बंद हो ही जाएगी। ये सख्य है। भगवान ने उसको सुन लिया, सहजावस्था लिया, भगवान ने कोई अन्यथा प्रयास नहीं किया। और जब सुग्रीव जी शांत हो गए, भगवान ने अनुमति दे दी, तो भगवान ने एक बात कही, जो सभीत आवासर नाई रखिहूं ताहि प्राण की नाई। यदि भय सही तो आया है तो हम उसको अपने प्राण की जैसी रक्षा करेंगे। ये भगवान का स्वामीपना। और कदाचित वो आ ही गया है तो शरण में लेंगे। अब भगवान ने एक सिद्धांत कहा, जो पय दुष्ट हृदय सोई हो तो मोरे सन आवकी। यदि उसके हृदय में दुष्टता है तो मेरे सन्मुख वो कदापि नहीं आ सकता। ये भगवान की टेक है। देखिए, भगवान की शरण में भी आना सरल नहीं है साहब। पूज्यपाद गोस्वामी जी तो कथा श्रवण के लिए पहले ही कहते हैं, अति हर कृपा जाहि पर होई,
अति हर कृपा जाहि पर होई।
पावते यही मार्ग सोई, पावते जो सभी आवा सरनाई,
जो सभी
रखे हूँ ताही प्राण की नाई, रखे प्राण की, रखे हूँ ताही प्राण की नाई, रखे हूँ। हमारे पुण्य, हमारे सत्कर्म, हमारे संस्कार और दैनंदिनी जीवन का हमारा विहार, ये हमको भगवान की ओर ले जाता है। हमारे पुण्य, हमारे जन्माद्य संस्कार, हमारा दैनंदिनी विहार, ये हमको भगवान की ओर सहज ही ले जाते हैं। नहीं तो आप योजना बनाते रहिए, रचना में रहिए, लगते रहिए, सोचते रहिए भगवान की शरण में। अरे बात बहुत है, अनेक काम कर लेता है जीव, भगवान में नहीं लगता है। भगवान में लगना कोई सरल काम नहीं है ना, बहुत कठिन काम है, बहुत कठिन है। क्या क्या कर लेता है, जो नहीं करना वो सब कर लेता है।
इसी तरह सुनते रहिए, चैनल को SUBSCRIBE करिए, BELL ICON को दबा दीजिए और पुण्य अर्जन के लिए अपनों में शेयर करिए।